चीन की राश्च्रपती शी जिन्पिंग इस समय दो दिवसी भारत दोरे पर हैं और इसी बीच तमिलनाडू के कोवलम में प्रधानमंती नरेंद्र मोदी और शी जिन्पिंग के बीच अनौपचारिक ब्याठक होई इससे पहले पिये मोदी ने सुबह सुबह जोगिंग करते हुए मलम पुरम बीच पर सफाई भी की वहीं शुक्रवार को जब जिन्पिंग भारत पहुँचे तो पिये मोदी ने उनको तमिलनाडू के महा बली पुरम के एतिहासिक इस सलुका भ्रहमन कराया इसके बाद पिये मोदी और जिन्पिंग ने धाई घंटे तक साथ में डिनर भी किया जिसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आतंगवाद और व्यापारिक एस संतुलन का मुद्ध उठाया वही मोदी ने चीन के राश्रिपती शी जिन्पिंग के साथ अपने दूसरे अनौपचारेक शिकर समेलन के धुरान कहा कि उनके बीच हुई यह वारता भारत चीन सहयोग को एक नई दिशा देगी प्रधानमंदी नरेंद्र मोदी ने कहा कि दोनों देशों के बीच पन पे मद्भेत को विवाद बनने नहीं दिया जाएगा और इससे सुलजाने की कोशिश की जाएगी